Good morning friends, welcome to our YouTube channel. मैं हूं आयुषी और आज है 13 जून और 13 जून से current affairs के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। तो हमारा आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है ड्रामा का पुलित्जर पुरस्कार 2021 किसे दिया गया था? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी जो है द हॉट विंग किंग को दिया गया था। जो पुलित्जर पुरस्कार है काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। इस बार पूछा गया जो अभी क्वेश्चन आएगा वो आएगा ड्रामा में पुलित्जर पुरस्कार किसे दिया गया है, तो आप याद रखना द हॉट विंग किंग को दिया गया है। तो ड्रामा का पुलित्जर पुरस्कार तो हॉट विंग किंग को दिया गया है। यह पुरस्कार जो होता है बाईस श्रेणियों में प्रत्येक विजेता को एक प्रमाण पत्र और यूएसए डॉलर दिया जाता है। पंद्रह हज़ार रुपये नकद यूएसए डॉलर होता है, प्राप्त होता है। सार्वजनिक सेवा श्रेणी में विजेताओं को स्वर्ण पदक से सम्मानित किया जाता है। इसके अलावा पुलित्जर पुरस्कार 2021, अ, 2021 के एक सौ पाँचवें संस्करण की विजेताओं की घोषणा कर दी गई है। पुलित्जर पुरस्कार संयुक्त राज्य अमेरिका में समाचार पत्र पत्रिकाओं और ऑनलाइन पत्रिका पत्रकारिता, साहित्य, संगीत रचना में उपलब्धियों के लिए एक पुरस्कार है। पुरस्कार जो है ये जो पुलित्जर पुरस्कार है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में जो समाचार पत्र पत्रिका, ऑनलाइन पत्रकारिता, साहित्य और संगीत रचना में उपलब्धियों के लिए पुरस्कार है। मतलब जर्नलिज्म जो होते हैं वहाँ का, वहाँ के लिए और ड्रामा आर्ट्स के लिए जो है म्यूज़िक, ड्रामा आर्ट्स, इनके लिए एक पुरस्कार होता है। कहाँ पे? संयुक्त राज्य अमेरिका में। और यह जो 1917 में अमेरिका की हंगरी में जन्मे जोसेफ पुलित्जर की वसीयत के प्रावधानों के द्वारा स्थापित किया गया था। तो जो 1917 में, 1917 में अमेरिकी के हंगरी में एक, अ, जोसेफ पुलित्जर थे जिनकी वसीयत के प्रावधानों के द्वारा स्थापित किया गया है ये पुरस्कार, और जो कि एक अखबार के प्रकाशक थे। यह पुरस्कार न्यूयॉर्क शहर में कोलंबिया विश्वविद्यालय द्वारा प्रस्तावित किया जाता है। और ड्रामा और आर्ट्स में जो ये पुरस्कार दिया गया है ये दिया गया है द हॉट विंग किंग को दिया गया है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है कि कितनी श्रेणियों में दिया जाता है, कि टोटल जो है बाईस श्रेणियों में दिया जाता है। और इसमें सेकंड क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसकी नकद राशि पुरस्कार कितना होता है, तो पंद्रह हज़ार यूएसए डॉलर होता है इसका। तो ये याद रखना आप। यहाँ पे कुछ जर्नलिज्म दिए हुए हैं पत्र पत्रकारिता के बारे में जिन्हें पुलित्जर पुरस्कार से नवाजा गया था। जो पब्लिक सर्विस के लिए दिया गया था तो वो था पब्लिक सर्विस के लिए दिया गया था the New York York time. और जो सेकंड है वो था क्रिटिसिज्म के लिए दिया हुआ, तो ये था Wesley Voorhees of the New York Times. Editorial writing के लिए Robert Green of Los Angeles Times. और इंटरनेशनल रिपोर्टिंग के लिए जो था वो था मेगा राजफोर्मा अल्सन क्लिंग एंड और क्रिस्टियानो बोशिका ऑफ न्यूज़। तो ये सारे आपको दिए हुए हैं, मतलब सारे रिपोर्टर्स के बारे में दिए हुए हैं, किसको कब दिया हुआ है, तो ये लिस्ट आप पढ़ लेना। इसके अलावा जो दिए हैं ये books and drama and music के लिए हैं, तो इसमें भी फिक्शन, ड्रामा, हिस्ट्री के लिए किसे दिया गया है, biography, autobiography, poetry, general notification, music, special sections, किसके लिए भी जो भी दिए हुए हैं ये सारे इस लिस्ट में दिए हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम से, वहाँ जाके आप काफ़ी अच्छे से इसको नोट कर पाएंगे। तो इसमें याद करने वाली बात जो मैंने आपको बताई वो यही है कि ये पुरस्कार बाईस श्रेणियों में दिया जाता है। इसकी जो नगद पुरस्कार की राशि होती है वो होती है यूएसए के फिफ्टीन डॉलर्स, पंद्रह हज़ार डॉलर्स होते हैं यूएसए के। और ये संयुक्त राज्य अमेरिका के पत्र पत्रकारिता, समाचार पत्र, बुक्स एंड ड्रामास के लिए दिया जाता है पुलित्जर पुरस्कार। बस इतना ही आपको याद रखना है। बाकी आप ये डिटेल जो ये है ये आप पीडीएफ से डाउनलोड कर लीजिएगा या फिर यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। पढ़ते हैं हमारा सेकंड क्वेश्चन। तो आज का हमारा सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में सिंधलिंगिया का जो निधन हो गया है वो किस भाषा के प्रसिद्ध कवि थे? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए जो है कन्नड़ भाषा के ये बहुत अच्छे कवि थे, जिनका हाल ही में जो है निधन हो गया, काफ़ी प्रसिद्ध कवि थे सिंधलिंगा। तो हाल ही में जो सिंधलिंगा का निधन हुआ है वो कन्नड़ भाषा के काफ़ी अच्छे प्रसिद्ध कवि थे। तो यहाँ क्वेश्चन आता है कि कन्नड़ भाषा कौन सी राज्य की लैंग्वेज है? तो ये कर्नाटक राज्य की लैंग्वेज है। और ये जो कर्नाटक के पहले जो सिंधलिया जो थे, जो प्रसिद्ध कवि थे कन्नड़ भाषा के, ये कर्नाटक के पहले दलित कवियों में से एक थे और लोग इन्हें प्यार से दलिता कवि की बुलाते थे। सेकंड है, इन्हें कन्नड़ में मतलब जो सिंधुलिंगिया है इन्हें कन्नड़ में दलित बंदिया साहित्य आंदोलन शुरू करने और दलित लेखन की शैली शुरू करने का श्रेय दिया जाता है। यह राज्य में दलित संघर्ष समिति के संस्थापक संस्थापकों में से जो थे वो एक थे और हाल ही में जो है इनका निधन हो गया है। तो इसमें याद रखने वाली बात यही है कि जो सिंधेलिंगिया है जिनका हाल ही में निधन हुआ है ये प्रसिद्ध कवि कन्नड़ भाषा के थे। और कन्नड़ भाषा कहाँ बोली जाती है? तो कन्नड़ भाषा जो है कर्नाटक राज्य में बोली जाती है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा आज का थर्ड क्वेश्चन है वो है, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित किस प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और पर्यावरणीयविद का ओडिशा के भुवनेश्वर में निधन हो गया है? इसका सही आंसर है option number D professor Radha Mohan. तो हाल ही में जो पद्मश्री से सम्मानित प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और पर्यावरणीय विद जो थे ओडिशा भुवनेश्वर में प्रोफेसर राधा मोहन का ओडिशा के भुवनेश्वर में जो है निधन हो गया है। तो वह ओडिशा के पूर्व सूचना आयुक्त थे और उन्हें ओडिशा के विभिन्न कॉलेजों में अर्थशास्त्र की व्याख्या के रूप में उन्होंने काम किया था, मतलब वह एक लेक्चरर थे इकोनॉमिक्स के। और इकोनॉमिक्स आएगा, हाँ इकोनॉमिक्स से। उन्हें अपनी बेटी साबरमती के साथ कृषि क्षेत्र में उनके योगदान के लिए 2020 में देश के चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। ये तो पद्मश्री से भी इन्हें सम्मानित किया गया था। और हाल ही में जो है इनका उड़ीसा के भुवनेश्वर से निधन हो गया है। तो याद रखना है कि जो प्रसिद्ध अर्थशास्त्री पर्यावरणीयविद थे प्रोफेसर दादा मोहन, ये जो उड़ीसा के भुवनेश्वर में इनका निधन हुआ है और इन्हें पद्मश्री से सम्मानित भी थे। अर्थशास्त्र के व्याख्या भी थे, विभिन्न कॉलेजेस में ये लेक्चर्स दिया करते थे। आज का हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने कोविड नाइन्टीन के रोगियों के लिए जो है कवच पर्सनल लोन योजना लॉन्च की है? तो ये जो योजना है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से लॉन्च हुई है और योजना का नाम है कवच पर्सनल लोन योजना। तो हाल ही में कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए एसबीआई ने कवच पर्सनल लोन योजना जो है स्टार्ट की है। तो इस योजना के बारे में हम पढ़ेंगे। तो इस योजना के तहत जो होगा, जो ग्राहक होंगे, मतलब जो कस्टमर्स है एसबीआई के, वो साठ महीनों के लिए 8.5% प्रति वर्ष की ब्याज दर पर पाँच लाख रुपए तक का जो है ऋण बैंक से प्राप्त कर सकते हैं। मतलब इस योजना के तहत साठ महीनों के लिए आठ दशमलव पाँच प्रतिशत की ब्याज दर पर पाँच लाख तक का जो ऋण है बैंक से प्राप्त कर सकते हैं। साठ महीने मतलब पाँच साल तक की ये योजना है, मतलब बारह महीने का एक साल होता है, तो हाँ साठ महीने मतलब पाँच साल की बात है, जिसमें तीन महीने का मोहलात मोहलत जो है शामिल होगी, तीन महीने की मोहलत जो उन्हें दी जाएगी। तो इस योजना के तहत लिया गया लिया गया ऋण पहले से किए गए कोविड से संबंधित चिकित्सा खर्चों की प्रतिपूर्ति को भी कवर करेगा। अगर आपने पहले भी कोविड के लिए कोई ऋण लिया है तो और अपन अगर आप ये ऋण लेते हैं तो वो इस सबको क्या है कि एक कवरिंग कर लेगा, मतलब चिकित्सा खर्चों को, सारी चिकित्सा खर्च जो भी आपका मेडिकल इशू हुए थे उन सबको लेकर ये कवर करेगा। तो एसबीआई की अगर हम यहाँ बात करें तो एसबीआई के जो अध्यक्ष है वो है दिनेश कुमार खारा जी और यहाँ का मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसकी स्थापना जो हुई थी वो हुई थी 21 जुलाई 1955। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा आज का फिफ्थ क्वेश्चन है, भारतीय एथलेटिक्स महासंघ एएफआई के अनुसार इंडियन ग्रैंड प्रिक्स का आयोजन किस स्थान पर किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो है पटियाला के पंजाब, पंजाब पटियाला में किया जाएगा। तो इसमें तो भारतीय एथलेटिक्स महासंघ एएफआई के अनुसार इंडियन ग्रैंड प्रिक्स का जो आयोजन है वो पटियाला पंजाब में होगा। तो इंडियन ग्रैंड प्रिक्स का आयोजन 21 जून को राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला पंजाब में किया जाएगा। ये एक राष्ट्रीय खेल संस्थान है, वहाँ पे होगा। भारतीय स्टार स्पीड्स दुती चंद और हिमा दास जो है 2021 के चौथे भारतीय जीपी में भाग लेने की उम्मीद है। तो इसमें भारत के स्टार्स होंगे स्पीड्स दुती चंद और हिमा दास 2021 के चौथे भारतीय जीपी में भाग लेने की इनकी उम्मीद होगी। ये जो ग्रैंड प्रिक्स फोर का आयोजन हो रहा है ये 21 जून को राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला पंजाब में होगा और ये ग्रैंड प्रिक्स फोर है, मतलब थ्री तक हो चुके हैं और ये ग्रैंड प्रिक्स फोर होगा। और बस इसमें यही याद रखना है। तो हो सकता है कि भारत की स्पीड स्टार्स जो है, स्पीड्स जो होंगी दुती चंद और हिमा दास इसमें शामिल हो सकते हैं, मतलब पॉसिबिलिटी नहीं है, श्योर नहीं है, पॉसिबिलिटी है कि हाँ ये श्योर हो सकते हैं ये लोग। और ये कहाँ होगा तो पटियाला के पंजाब में होगा। आज का हमारा सिक्स क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन कौन थे? तो इसका सही आंसर है option number D Suraj Singh Mathur जो थे ये स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन थे। और उन्नीस सौ बावन की जो हेलसिंकी ओलंपिक में दिग्गज अमिल जोतेपेक के और साथ दौड़ते हुए माथुर ने जो थे दो आ, दो घंटा अंठावन मिनट और बयानवे सेकेंड में जो है इन्होंने जो दिग्गज एमिल जोतपेक के साथ दौड़ते हुए माथुर ने जो थे दो घंटे अंठावन मिनट और बयानवे सेकेंड में बावनवें स्थान पर जो है मैराथन की जो दौड़ है वो पूरी की थी। और उनमें उन्नीस सौ इक्यावन में पहले एशियाई खेलों में उन्होंने कांस्य पदक जीता था। उनका जो जन्म हुआ था, मतलब सूरज सिंह माथुर का जो जन्म हुआ था वो दिल्ली के मोहम्मदपुर माजरी गांव मतलब कराला में हुआ था। फिर दो बार के राष्ट्रीय चैंपियन भी रहे। और इसमें बात ये याद रखनी है कि स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन थे। अगर क्वेश्चन आता है कि स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन कौन थे तो सूरज सिंह माथुर थे। सबसे पहले जो होता है वो हमेशा याद रखने वाली बात होती है, जो सबसे पहला होता है वो हमेशा याद रखना चाहिए। और स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन थे सूरज सिंह माथुर। ये दो बार जो है नेशनल चैम्पियन रह चुके हैं और उन्नीस सौ बावन में इन्होंने जो थी बयानवे स्थान पर आए थे और इन्होंने जो दौड़ पूरी की थी वो पूरी दौड़ जो थी दो घंटे अंठावन मिनट और बयानवे सेकंड की जोड़ थी, जिसमें उन्होंने बयानवेवा स्थान हासिल किया था। और उन्नीस सौ इक्यावन में पहले एशियाई खेलों में उन्होंने कांस्य पदक भी जीता हुआ है। और इनका जो जन्म था वो याद रखना है कि दिल्ली के मोहम्मदपुर मजरी माजरी गाँव मतलब कराला में इनका जो है जन्म हुआ था। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यही है कि सबसे पहले स्वतंत्र भारत के ओलंपिक थे, बस ओलंपियन थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का हमारा सेवन क्वेश्चन है, अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण All India Survey of Higher Education उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस और बीस की रिपोर्ट के अनुसार पिछले पाँच वर्षों में मतलब 2015 से 16 से 2015-16 से 2019-20 में छात्रों के नामांकन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है। मतलब अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण जो किया गया है उनके रिपोर्ट के अनुसार जो है पाँच साल में छात्रों के नामांकन के प्रतिशत में कितनी वृद्धि हुई है जो 2015 से लेकर 2020 तक का है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी है 11.4 परसेंट जो है प्रतिशत में वृद्धि हुई है। तो हम इसकी थोड़ी सी तो जो अखिल भारतीय उच्च शिक्षा विभाग ने अपना सर्वेक्षण किया है और उस सर्वेक्षण के अकॉर्डिंग जो है इन्हें पाँच साल में छात्रों के नामांकन में जो वृद्धि प्राप्त हुई है वो हुई है ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत की इन्हें वृद्धि प्राप्त हुई है। तो इस रिपोर्ट के अनुसार जो है पिछले पाँच वर्षों में मतलब 2015 से लेकर 2020 तक, ठीक है, 2015-16 और 2019-20 में छात्रों के नामांकन में ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है और पंद्रह सोलह से उन्नीस बीस तक उच्च शिक्षा में महिला नामांकन में जो है अठारह दशमलव दो फीसदी की वृद्धि हुई है। मतलब इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि जो पंद्रह सोलह और दो हज़ार उन्नीस तक जो उच्च शिक्षा मतलब हायर एजुकेशन के लिए जो महिला नामांकन था, महिला नामांकन जो किया गया था वो मतलब फीमेल इन्वॉल्वमेंट जो था वो था एटीन पॉइंट टू था। मतलब सबसे अच्छी बात है ये कि एटीन पॉइंट टू है, पॉजिटिविटी है। तो इसके अलावा हम इसमें बात करेंगे कि जो ए आई सी एच ई मतलब अखिल all India survey of higher education की अगर हम बात करेंगे तो दो हज़ार उन्नीस सौ बीस की प्रमुख विशेषता इसकी ये थी कि उच्च शिक्षा में कुल नामांकन जो हुआ था वो three point five three point eight five crore था और सकल नामांकन का जो अनुपात था इनका वो था twenty seven point twenty seven point one percent और उच्च शिक्षा के लिए इनका लिंगानुपात जो था, समानता सूचकांक, लिंग का जो समानता सूचकांक था वो था वन पॉइंट ज़ीरो वन और उच्च शिक्षा में छात्र शिक्षक अनुपात जो था वो था ट्वेंटी सिक्स और पीएचडी करने वाले छात्रों की संख्या जो थी वो थी टू पॉइंट ज़ीरो थ्री लाख। ओके, तो इसमें इम्पोर्टेंट जो था मैंने आपको बता दिया कि इसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि महिला नामांकन में जो है उसमें वृद्धि हुई थी, मतलब 18.2 परसेंट महिला नामांकन हुए थे उच्च शिक्षा के लिए, हायर एजुकेशन के लिए। और इसकी विशेषताएं भी इस ब्रैकेट में दी हुई है, तो आप पढ़ लेना कि उच्च शिक्षा का जो कुल नामांकन था वो थ्री पॉइंट एट फाइव करोड़ हुआ था। और मतलब उनका यही कहना है कि जो पाँच साल में जो छात्रों के नामांकन में वृद्धि हुई है वो इलेवन पॉइंट फोर परसेंट की हुई है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, तो याद हम यहाँ ए आई सी एच की बात करें तो दो हज़ार उन्नीस बीस उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण श्रृंखला का एक दसवां संस्करण है इसका, और उच्च शिक्षा विभाग द्वारा इसे प्रतिवर्ष जो है वो जारी किया जाता है। आज का हमारा एट्थ क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने एटीएम से मुफ्त नकद निकासी की सीमा को कितना कर दिया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी जो है पाँच बार कर दिया है। बस आप मुफ्त जो नकद निकासी होगी उसे पाँच बार कर सकते हैं। तो भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार जो है एटीएम से मुफ्त नकद निकासी की जो सीमा होगी वो सिर्फ और सिर्फ पाँच बार होगी। तो अपने बैंक से मुफ्त नकद निकालने की सीमा बैंक ने ग्राहकों को अब अपने बैंक के अपने बैंक के एटीएम से हर महीने पाँच मुफ्त वित्तीय और गैर वित्तीय लेन देन कर सकते हैं। अन्य बैंक से मुफ्त एटीएम लेन देन की सीमा जो होगी, एटीएम कार्ड धारकों मेट्रो केंद्रों में तीन मुफ्त वित्तीय और गैर वित्तीय लेन देन कर सकते हैं, जबकि अन्य बैंक के एटीएम से गैर मेट्रो लेन देन पाँच लेन देन किए जा सकते हैं। इसके अलावा इंटरचेंज शुल्क में वृद्धि, वित्तीय लेन देन के लिए प्रति लेन देन इंटरचेंज शुल्क जो था पंद्रह रुपये से बदलकर सत्रह रुपये कर दिया है। इन्होंने जो इंटरचेंज का मतलब चेंजिंग करते हैं ना, शुल्क चेंजेस होता है, तो उसका जो रुपये ने कहा है पंद्रह रुपये से उन्होंने जो था सत्रह रुपये कर दिया है। और एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस से गैर वित्तीय लेन देन के लिए यह शुल्क जो होगा पाँच रुपये से बढ़कर जो किया जाएगा छः रुपये कर दिया जाएगा। इसके अलावा मुफ्त लेन देन सीमा से अधिक एटीएम निकासी पर नया शुल्क बैंक ग्राहकों को एक जनवरी दो हज़ार बाईस से सीमा से सीमा से अधिक प्रत्येक एटीएम नकद निकासी के लिए इक्कीस रुपये, मतलब वर्तमान में बीस रुपये है, लेकिन वो अभी अब क्या कर दिया है, नकद निकासी इक्कीस रुपये का भुगतान करना होगा। अगर आपने पाँच बार से ज़्यादा किया तो आपको जो बीस रुपये का भुगतान करना होता था वो इक्कीस रुपये का भुगतान हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें तो आरबीआई ने अपने अनुसार जो है काफ़ी सारी सीमाएँ उन्होंने बना दी है कि आपको सिर्फ इससे इतना करना होगा, इससे ज़्यादा आप करोगे तो आपको इतना ये ये चीज़ें जो है आपको भुगतान करना होगा। तो सारी चीज़ें इसमें मैंने आपको बता दी है। आप इसको एक बार फिर से अपने हिसाब से पढ़ना, अगर आपका कुछ वहाँ से आरबीआई से लेना देना है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में किस बैंक को फोर्ब्स द्वारा मतलब India best international bank 2021 का जो पुरस्कार दिया गया है, तो वो है डीबीसी बैंक को है। डीबीसी बैंक को India best international bank 2021 का जो है पुरस्कार दिया है। तो हाल ही में जो बैंक को फोर्ब्स द्वारा, जिस बैंक को फोर्ब्स द्वारा India's best international bank 2021 का पुरस्कार मिला है, तो वो बैंक है डीबीएस बैंक। और डीबीएस बैंक की अगर हम बात करें तो डीबीएस बैंक इंडिया को हाल ही में एजियो मनी, एशिया मनी के द्वारा, एशिया मनी के द्वारा India's best international bank 2020 पुरस् ट्वेंटी वन पुरस्कार दिया गया है। लगातार बारहवें न्यूयॉर्क के ग्लोबल फाइनेंस ने 2020 के लिए भी डीबीसी को safe safest bank in Asia का पुरस्कार दिया था। मतलब 2020 में भी जब बारहवें वर्ष न्यूयॉर्क में हुआ था ग्लोबल फाइनेंस, तब भी जो 2020 में डीबीसी बैंक को सेफेस्ट बैंक इन एशिया का पुरस्कार दिया गया था। और हाल ही में 2021 में India's best international bank 2021 का पुरस्कार दिया गया है। तो ग्लोबल फाइनेंस की तरफ से इसे 2020 के लिए तीसरी बार लगातार best bank in the world का पुरस्कार दिया गया है।
और 2019 में फाइनेंशियल पब्लिकेशन इकोनॉमी यूरोमनी की ओर से इसे वर्ल्ड बेस्ट बैंक का पुरस्कार मिला है। मतलब 2019 में भी इन्हें फाइनेंशियल पब्लिकेशन यूरो मनी की ओर से भी वर्ल्ड बेस्ट पुरस्कार मिला है और हाल ही में एशिया मनी के द्वारा इन्हें मिला है India's best international bank 2001 का पुरस्कार। तो ये याद रखना, अगर आप बैंक के एग्ज़ाम देते हैं तो बैंक के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आएगा ही। जो आरबीआई का मैंने इसके पहले बताया वो और डीएसबी, मतलब बैंक से रिलेटेड अगर आप एग्ज़ाम देते हो तो बैंक के रिलेटेड आपको क्वेश्चन भी आएंगे, तो आप ये सब कुछ नोट करके रखिएगा। हमें मस्ट इंपॉर्टेंट है कि D G B D B C जो बैंक है, डीबीसी बैंक इंडिया, उसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे कि जो उसके प्रबंधन निदेशक जो थे, सीईओ जो है इनके सुरजीत सोम है, डीएसबी के सीईओ पीयूष गुप्ता है सीईओ, और इसके अलावा जो है इनका मुख्यालय सिंगापुर में है। और इसका जो टैगलाइन होती है, हर चीज़ की अपनी टैगलाइन होती है, तो जो डीबीसी बैंक है इसकी अपनी टैगलाइन है make banking joyful. Question number ten, ये हमारा वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन। तो इसका क्वेश्चन है आज का हमारा, मंगोलिया नए राष्ट्रपति कौन बने? तो मंगोलिया के जो नए राष्ट्रपति बने हैं वो बने हैं उखना गुर खुरेल सुख, उनका नाम ही अजीब है, उखना खुरेल सुख, ये जो है मंगोलिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। मंगोलिया के नए राष्ट्रपति जो है उखना खुलसेव को बनाया गया है। तो मंगोलिया के पूर्व प्रधानमंत्री, मतलब ये राष्ट्रपति के साथ पूर्व प्रधानमंत्री भी थे, पूर्व में प्रधानमंत्री रह चुके हैं और हाल ही में इन्हें राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है। तो उखना खुलसेव देश के छठवें लोकतांत्रिक रूप से चुने गए राष्ट्रपति बने हैं, छठवें हैं, ये ध्यान रखिएगा। यह सत्तारूढ़ मंगोलिया पीपुल्स पार्टी के संबंध रखते हैं। इनका जो संबंध है ये मंगोलिया के पीपुल्स पार्टी एमपीपी से जो है संबंध रखते हैं। तो अगर हम मंगोलिया की बात करें तो मंगोलिया की राजधानी है उलन बातोर और मंगोलिया की जो मुद्रा है वो है मंगोलियाई तोरग्रोक। तो इसमें क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो मंगोलिया के राष्ट्रपति बने हैं वो बने उखना गोरलुकसुक और ये जो होंगे छठवें लोकतांत्रिक रूप से चुने गए राष्ट्रपति है और इसके पूर्व ये प्रधानमंत्री के पद पर भी कार्य कर चुके हैं। और इनका जो संबंध है ये समझ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इनका संबंध कहाँ से, कौन सी सत्ता से इनका संबंध है, तो इनका संबंध सत्तारूढ़ मंगोलिया पीपल्स पार्टी से इनका कॉन्टैक्ट है। तो हमारा वीडियो आज यही एंड होता है और इसमें अगर आपको आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि हमने काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट अजीब अजीब से नाम पढ़े हैं आज के इसमें। तो ये सारे इंपॉर्टेंस क्वेश्चंस थे आरबीआई से रिलेटेड, बैंक से रिलेटेड, पुरस्कार, जितने भी प्राइजेस वगैरह मैंने आपको बताए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आज की वीडियो में। तो आप सभी नोट कीजिएगा, एक बार फिर से वीडियोस देखिएगा या पीडीएफ के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। तो हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, कमेंट्स भी कीजिए और टेलीग्राम से आप जुड़ सकते हैं इसके फ्री पीडीएफ के लिए। तो thank you, have a nice day.